सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाइबरी, बच्चों के उच्छल भविश्य के लिए बिहार सरकार है सदा अग्रसर और तयार कक्षा एक से कक्षा बारा तक के सभी पाठे पुस्तक पूरक सामगरी एवं विडियो अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विक्सित पोर्टल पर है उपलग्द अध्यन सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा एंड्रोइड मुबाइल पर गूगल प्ले स्टोर से e-lots आप डाउनलोड करें शुक्षकों, अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें हलो बच्चों कैसे हैं आप जैसा कि आपको पता है कि स्कूल बंध होने के कारण हम अपनी पढ़ाई दूरदर्शन के माध्यम से कर रहे हैं और हमारे लिए क्लास एक एवं दोग की पढ़ाई प्रति दिन दो फर तीन बजे से चार बजे तक शुरू हो चुकी है तो हमें क करना है कि रोजाना समय पर अपनी पेंसिल और कौपी के साथ मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले कारक्रम में शामिल होना है जहां हम नई नई चीज़े सीखेंगे वह भी मन और अजग तरीके से तो तैयार है ना आप सर्दू आज हिंदी की क्लास में फिर खुलेगा कहान जिसका नाम है नन्ही नन्ही बूंदे मेरी छट पर कूदें उसके बाद 12 खड़ी और शब्द खेल के माध्यम से हम लोग सीखेंगे नए नए शब्दों को फिर गणित की कक्षा में हम लोग डिंग डांग डिंग गेम के माध्यम से अंकों को और बेहतर धंक से जानेंगे तथा जोड चाट के माध्यम से हम लोग अंकों का जोड करेंगे फिर अंग्रेजी में एक राइम पढ़ेंगे जिसका नाम है अंत में चलेंगे चिडिया घर और देखेंगे जूशो तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ बापू की कहानी जिसमें हम बात करेंगे महात्मा गांधी के जीवन के बारे में पिछली बार हमने ये जाना कि बापू की शादी जल्दी हो जाने की वज़े से उनकी एक साल की पढ़ाई बिगड गई बात में उन्होंने को मैनत करी पढ़ाई में उनका मन लगने लगा ल भर चुकाई और वो थी बिगड़ी हुई लिखावट। उन्हें ये गलत फैमी हो गई थी कि साफ सुत्रे लिखाई का शिक्षा से कोई लिना देना नहीं है। बड़े होने के बाद गांधी जी ने अपनी खराब लिखावट सुधारने की कई बार कोशिश करी। लेकिन बचपन के बिगड़ी आदत फिर ठीक नहीं हुई। उनका लिखावब पढ़ना मुश्किल होता था। जब दूसरों के मोती के दानों जैसे साफ और सुन्दर अक मेरे उधारन से सबक ले और समझे कि अच्छे अक्षर विद्या का आवशक अंग है। लड़कपन के दो ही करीबी दोस्त मोहन को बात तक याद रहे। पहले ने उनका साथ इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उनकी दोस्ती दूसरे से हो गई थी। ये दूसरा लड़का मोहन के मंचले भाई करसंदास का दोस्त था। दोनों की ही पढ़ाई में रुची नहीं थी। दोनों बार-बार फेलोकर मोहन की कक्षा में ही आ चुके थी। ये दोस्त दूर तक तेजी से दोड़ सकता था। उचा कूच सकता था। लंबा भी कूच सकता था। दिवार चड़ प्रभाव एकदम उल्टा, डर्पो, शरीर से दुर्बल, ना दोड़ते बनता, ना कूटते बनता, कोई डार दे तो रो पड़ते, पिटाई सैना तो दूर की बाद, दोस यह सब जानता था, जो कमिया हमें अपने आप में दिखती हैं, उनी गुणों को हम दूसरों में मा, बड़े भाई और कस्तूर भाई ने मोहन को समझाने की खुब कोशिश की, वो कहते थे कि तुम खराब संगत में पड़ गए हो, तुमें अपना ध्यान देना चाहिए, मोहन ने उन्हें भरुसा दिलाया, उन्हें बाद जमी नहीं, पर फिर भी उन्होंने मोहन पे उनका दोस्त कहता, हमारे बहुत से अध्यापक छिप कर मास खाते हैं, और शराब भी पीते हैं, राज़कोट के बहुत से नामी गिरामी लोग भी, और हमारे विद्याले के कई चात्र भी, इसलिए तो हम लोग कमजोर हैं, क्योंकि हम मास नहीं खाते, अंग्रेज मास खात कि यही समात सुधार है, मोहन का परिवार एकदम पक्का वैश्टम, शाकहारी था, पर उनका मजला भाई करसंदास तो पहले से ही दोस्त के प्रभाव में मास खाने लगा था, उनका दोस्त कहता, मुझे देखो, मैं मास खाता हूं, तुमारा भाई भी खाता है, हम दोनों तुमसे जादा बलवान है, हिम्मत वाले है, हमें किसी का डर नहीं लगता, मोहन भी अपने दोस्त के जैसे नीडर और बलवान बनना चाहते थे, देश को आजाब तो करवाना ही था, समासुधार भी तो करना था, सो एक दिन दोनों चुपके से नदी किनारे वीरानी में च मास का सुवान मोहन को चमणी जैसा लगा, उन्हें उल्टी आने लगी, तो थोड़ा सा खाके छोड़ दिया उस रात बहुत तकलीफ हुई, जैसे ही नीद आती, उनको सपने में दिखता कि पेट में एक बगरी मिमिया रही है, वो चौक कर उठते, फिर अपने आपको समझाते कि मास खाना जरूरी है दोस्त आसानी से हार मानने वाला नहीं था, वो तरह तरह के पकवानों में मास मिला देता, टाकी मोहन को भाज आए, यह सरकारी डाक बंगले में होता, जहांके बावर्ची को उसने पटा रखा था यह सब साल भर तक चला, कोई पांच-छे बार मोहन ने चोरी चिपे मास खाया, खर्चा हमेशा दोस्ती उठाता था, क्योंकि मोहन के पास तो फूटी-कोडी भी नहीं होती थी जब ऐसी दावत खाकर मोहन घर लोटते, तब भूकी नहीं बचती, तो वो घर में जूट बोलते माँ पूछती कि खाना क्यों नहीं खा रहे, तो मोहन कहते भूक नहीं है, पेट में गड़ बड़ है, पर वो सोचते कि मैं ऐसे घर में कब तक धुका देता रहूंगा घर में जूट बोलना उन्हें खराब लगता, इसलिए मास खाने का अभ्यास उन्होंने टाल दिया, और फिर सदा ही शाकाहरी रहे, लेकिन इस दोस्त का साथ और समय चला कस्तूर बाई के बारे में भी इस दोस्त ने मोहन के कान भरे, वे अपनी पतनी पर बेवज़ा शक करने लगे, कस्तूर बाई के पास मोहन की बदसलू की सहने के अलावा कोई चारा नहीं था मोहन के लिए दोस्ती कई तरह से भागय का कारण बन चुकी थी, वे इससे तभी छूटे, जब उन्होंने अपने दोस्त को कुछ ऐसी खराब हरकते करते दिखा, जिससे उन्हें धक्का लगा आज के लिए इतना ही, अगली बार हम देखेंगे कि क्या हुआ था जब महात्मा गांधी ने चूरी की थी हेलो बच्चो, थोड़ी सी मस्ती और थोड़ी पढ़ाई के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है मैं आशा करती हूँ कि ये एपिसोड बच्चे अपने माता पिताब, अपने भाई बहन और अपने परिवार वालों के साथ देख रहे होंगे क्यों? क्योंकि हमारा शो तो घंटे भर में खतम हो जाएगा, पर घर पर मस्ती और पढ़ाई सब मिल कर करते रहेंगे तो बहुत मजाएगा क्यों? क्या कहते हैं? चलिए, शुरू करते हैं सबसे पहले हम सुनेंगे एक कहानी और उसके बाद हम खेलेंगे कुछ अक्षरों के खेल तो आप तयार है? चलिए, सुनते हैं एक कहानी बिट्टू, क्या कर रही हो? हाँ काका, काकी के काम में हाथ बटा रही हूँ क्या बात है बिटिया, आज बहुत मदद कर रही हो अपने काकी की आपको तो चौपाल लगाने से फुर्सत है नहीं, बिट्टू ही है मेरी मदद के लिए देखा बिट्टू, तमारी काकी बहुत जल्दी नाराज हो जाती है यही है, चौपाल पर बैठो और दुनिया की ख़बर जुटाओ अरे हाँ हाँ, वो भी तो जरूरी है, देश दुनिया में क्या हो रहा है, इसका पता भी तो रहना चाहिए आप इसी सब में लगे रहिए, पता भी है, बिट्टू ने बहुत बढ़िया कवीता सुनाई है मुझे अच्छा, तो बिट्टू मुझे भी सुनाओ क्यों नहीं, अभी सुनिये करते छपक छाईया, आओ भीगे भाईया करते छपक छाईया, आओ भीगे भाईया नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे करते छपक छाईया, चाता ले लो भाईया करते छपक छाईया, पैर फिसल गया भाईया नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे करते छपक छाईया, कमर तूट गई भाईया करते छपक छाईया, कमर तूट गई भाईया नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे तुम्हारी काकी भी तुम्हारी तरह अच्छा गालेती है अब तो बरसात का भी मौसम आ गया है हमारे बिट्टू भी ननी ननी बूंदे इसके साथ छत पर कुदेगी हाँ काका मुझे तो बारिश में भीगना उचलना कुदना बहुत अच्छा लगता है हाँ बिट्टो इस गीत को सुनकर मुझे अपने बच्पन की याद आ गई पता है जब मैं छोटी थी तो मैं भी बारिश में खूब भीगती थी अपनी सहेलियों के साथ बारिश में उचलती कूदती रहती थी तुम्हारे नाना मुझे ढूंडने आते थे लेकिन मैं चुप जाती थी मैं जब नहीं मिलती थी तो नाना परिशान हो जाते थे तब नानी मुझे बुलाने आती थी और एक बार में ही मुझे ढूंड लेती थी और कहती थी जब देखो तब ये लड़की खेलती रहती है वाह काकी, आपने तो बारिश का भरपूर मजा लिया है अच्छा अच्छा बिट्टू, अब एक खेल हो जाए काका, आपने तो मेरे मौ की बात चीन ली, आप कोई नया खेल करवाईए हाँ बिट्टू, तुम्हारे काका को बहुत खेल आते हैं यही खेल करवाएंगे, और हम सब तो खेलेंगे ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, चलिए देखते हैं आज की पहेली, बुझो तो जाने मुझे तो यह खेल बहुत अच्छा लगा, मैं जब छोटी थी, तब बिट्टू की नानी रात को सोते समय पूछती थी इसका मतलब काकी को बुझने और बुझाने में मज़ा आता है, है न काका बिल्कुल सही कहा बिट्टू काकी, अब काका से एक सवाल पूछी लीजिए, नहीं तो आपकी तारीफ में चार चान लगा देंगे सही कह रही हो बिट्टू, अब तुम्हारे काका से एक सवाल बूझने वाला पूछी लेती हूँ क्यों बिट्टू के काका, तयार हैं आप? मैं तो कब से तयार हूँ? तुम केवल सवाल पूछो, जवाब देने से मैं पीछे बिल्कुल नहीं हटूँगा बहुत खुब काका तो लीजिये सवाल, कौन सी चीज है जिसे खाने के लिए खरीदते हैं लेकिन उसे खाते नहीं? लगाइए ज़रा दिमाग और बताइए जवाब हम् काकी, आपने तो बहुत आसार से सवाल पूछ दिया, तो बताइए काका तुमारी काकी पूछ रही हैं तो बताना ही पड़ेगा, तो इसका जवाब होगा हम्, अभी बताते हैं, खाने के लिए खरीदते हैं लेकिन उसे खाते नहीं, है न? तो तो इसका जवाब होगा हरी लौकी? आपकी हिसाब से यही जवाब है लेकिन लौकी को खरीदते हैं हाँ उसे कच्चा तो नहीं खा सकते फिर भी पका के तो खाते हैं इसका मतलग कापा का जवाब गलत है बिटू तुम को शिश करो हाँ मौसी मुझे समझ में आ गया कि इसका जवाब क्या होगा तो बताओ बिटू रुको रुको मैं समझ गया अब बताता हूँ तुम्हारी काकी को इसका जवाब है प्लेट बिटू ने आपकी मदद की तभी आपने जवाब बताया कुछ भी हो जवाब तो हमें ने दिया है बिल्कुल काका बिट्टु की काकी अब तुम्हारी बारी है ठीक है मैं कहां पीछे हटने वाली हूँ पूछिये लोहा खीचू ऐसी ताकत है पर रबर मुझे हराता है कोई सुई मैं पा लेता हूँ मेरा खेद निराला है अब बिट्टु की काकी इस पहली को बूझ हो तो जानू आपकी पहली को मैं बूझ गई इसका जवाब है चुम्बग अरे इतना जल्दी जान गई कमाल है वाह काकी आपने तो एक ही बार में काका को जवाब दे दिया वैसे काकी आपने इतनी जल्दी कैसे बता दिया बिट्टु ऐसा था ना जब मैं छोटी थी तब खराब रेडियो के स्पीकर से चुम्बग निकाल लेती थी उस चुम्बग को लोहे से चिपकाती थी ऐसा करने में मुझे बड़ा मज़ा आता था तब ही तो फट्टाक से जवाब दिया बूझने और बूझाने में दिमाग लगता है तो अब एकदम आसान सा खेल खेलते हैं क्यों काका आप तयार हैं? बिलकुल बिट्टू, तुमारे काका बिलकुल तयार है लेकिन अपने काकी से तो पूझ लो मैं भी आपसे कम थोड़े ना हूँ मैं भी खेलूंगी और जवाब भी दूंगी बहुत बढ़िया, तो फिर एक खेल देखते हैं तो आईए, खेल शुरू करते हैं बाराख खड़ी का आप तो ये खेल खेल चुके हैं पहले भी कई बार तो आप तो जानते हैं इस खेल में क्या करना है तो चलिए, खेल शुरू करते हैं तो आज कौन सी बाराख खड़ी का खेल खेले हैं? आप तूर जाएगा देखना हाँ तो आप जमाना है तो देखते हैं जाएगा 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 जा बाईं तरफ से मात्रा है, ध्यान से देखी इसको, और ये है दाईं तरफ से, काका ने और काकी ने बताया था ना, वैसे ही, अब जू, ये है, उसके बाद आना है जू, तो ये है बाईं तरफ, ये ही आएगा, जू, देखा, अब जू के बाद, क्या आएगा, क्या आएगा, बिल्कुल सही जे तो ये रहा जे इसे पहुचा देती मैं अपनी जगा जे अब जे ये रहा जे अब इसको पहुचाना है यहाँ एक ही बचा है आखरी कौन सा है ये कौन सा है कौन सा है ये जो है सुनके देखें क्या ये ही जो है एक डंडा और एक उपर मात्रा जो है ये देखा तैंक यू अरे वह यह खेल खेल कर तो बहुत ही मज़ा आया मैंने जहकी और फाकी दोनों की बारा खड़ी खेली बड़ा मज़ा आया इजे फिर कभी खेलूंगी और दूसरे अक्षरों के साथ काकी इस खेल के बारे में बताईए अब ये ना कहना कि बचपन में खेला था देखो बिट्टू बारा खड़ी के खेल बचपन में ही बहुत खेले जाते हैं इसके बारे में जरूर बताऊंगी हाँ बिट्टू, इस बार तो मैं तुम्हारी काकी वाले लाइन दोराऊंगा ये खेल ऐसा है कि जिससे लोग हिंदी पढ़ना सीखते हैं काका लगता है आप इसे स्कूल में खेल चुके हैं हाँ बिट्टू, ये खेल स्कूल में ही खेला था ये खेल तो मेरी भी क्लास में होता है और हाँ इसकी मदद से मिला मिला कर शब्द पढ़ना सीखते हैं पढ़ने के साथ साथ हमारी जुबान भी काम करती है ऐसे में हम शुद बोलना सीखते हैं और पढ़ते भी हैं आप म की बारा खड़ी सुनाइए अरे ये तो बहुत आसान है तो सुनो म की बारा खड़ी म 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 देखा पढ़ लिया न मैंने बहुत बढ़िया काका लेकिन आप एक दो जगे भूल रहे हैं देख लिया अपने काका को पता नहीं स्कूल जाते थे या रास्ते से ही घर लोट करा जाते थे मैंने तो सही पढ़ा था अब थोड़ी मोड़ी गलती तो होई जाती है इसमें स्कूल जाने या न जाने की बात कहां से आ गई बिट्टू तुम ही पढ़कर सुना दो तो मैं सुना रही हूँ, लेकिन टीवी देख रहे बच्चे भी मेरे साथ म की बारा खड़ी बोलिये, तो शुरू करूँ म, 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 शाबाश बिट्टू, पूरी लाइन वो भी सही सही बहुत बढ़िया काकी, अब दूसरा खेल, अब रहने दो बिट्टू, आज बहुत खेल हो गए अब बिट्टू कह रही है, तो एक खेल और खेल लेते हैं आप तो ऐसे कह रहे हैं, जैसे बिट्टू को आप ही मानते हैं, मैं नहीं अरे बिट्टू की काखी अब बिट्टू का मन हो रहा है तो खेल लो मेरा भी मन तो है थोड़ा पहुत इसमें मानने या ना मानने वाली बात तो है नहीं आप लोग तो मौका पाते ही नोग जोग करने लगते हैं तो सबसे पहले एक खेल देखते हैं बिलकुल बिट्टू तो आईए खेल शुरू करते हैं शब्द खेल इस खेल में आपको क्या करना है इस खेल में आपको शब्दों की आवाज आईगी और वो लिखा हुआ कहा है ये आपको पहचानना है तो है ना तान तो चलिए खेल शुरू करते हैं खोट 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 छ थ ये रहा बंद ये रहा बंद तेक ये रहा देख अरे मेरी तो टक्कर हो गई तो ये रहा देख अरे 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 ये रहा जाग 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 ये रहा जाग लिक लिक ये रहा लिक धन धा धन धा पीछे है धा धन धा ध्यान से बिट्टू ये रहा ये रहा हाँ बुध हाँ ये है फटी फटी ये तो मैंने ये रहा अरे ये वाली मात्रा होती है अरे हमेशा गड़ पर करती हूं पूरा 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 नहीं पूरा शायद पूरा नहीं बीच वाला ही है अरे वाह इस बार मैंने 45 अंक पाए है तीसी बार में ही कम से कम मैंने सबसे जादा अंक पाए है वाह बिट्टू इस खेल में तो बहुत मजा आया अरे पहले क्यूं नहीं बताया कि मज़ेदार खेल है वरना तुम्हारे काका को मना क्यूं करती आपको इतना अच्छा लगा तो काका को भी बहुत मजा आया होगा हाँ बिट्टू बहुत ही बढ़िया खेल है काका इस खेल में क्या था? देखो बिटिया तीन शब्द वाले कार चलाते थे जो शब्द बोला जा रहा था उसे सही शब्द वाले कार को किलिक करना था जब किलिक होता है तो कार आगे निकल जाती है और बाकी कार पीछे रह जाती है जब गलत होता है तो कार का एक्स्टिडेंट हो जाता था वह काकी आपने भी बहुत ध्यान से देखा है अरे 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 देखिये घर में किस चीज के आवाज आ रही है कहां आवाज आ रही है अरे बिट्टू ये तो चुहे की आवाज है ये घर में चू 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 करता रहता है बिट्टू के काका हमारी बिट्टू फिर से खेलना चाहती है तो बता दो बिट्टू कौन सा खेल देखना है आप दिखाईए तो सही तब ही तो बताएंगे सही कह रही है बिट्टू आप खेल शुरू करिये कौन सा खेल खेलोगे क्या खेलोगे चलो भी खेलते हैं हाथी कि अदूएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए तो कैसा रहा ये खेल वाह काका एकदम मज़िदार खेल है मुझे ऐसे खेल किलना बहुत पसंद है बिट्टू की काकी तुम बताओ इस खेल के बारे में अब बिट्टू को पसंद आ गई तो मुझे भी पसंद है काका ये खेल तो जानवरो की आवाज निकालने वाला खेल है सही कहा बिट्टू क्या तुम मुझे बिल्ली की आवाज निकाल कर सुना सकती हो बिट्टू हमारी बड़ी होश्यार है अभी सुना देगी हाँ, ये मुझे आता है काका, बिल्ली के आवज, अब ही सुनाती हूँ मियाओ, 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 मियाओ शाबाश बिट्टु, शाबाश बिट्टु के काका, आप एक जानवर के आवाज निकाल पाएंगे क्यों नहीं, भिल्कुल निकाल पाऊंगा अब रहने भी दीजिये, आप नहीं निकाल पाएंगे काकी, पहले जानवर का नाम तो बताईए पहले से ही काका को हारा हुआ मान रही है हो सकता है काका को उस जानवर की आवाज निकालना आती हो ठीक है बिट्टू, तुम कह रही हो तो पूछने हैं तुम्हारे काका से आप गधे की आवाज निकाल कर बताईए क्या कहा, गधे की आवाज हाँ, गधे की आवाज, कोई दिक्कत है क्या नहीं मुझे कोई दिकत नहीं है अभी निकाल लेते हैं गधे की आवाज तो गधे की आवाज होई धेचून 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 वा भई वा आपने क्या गधे की आवाज निकाली है आज तो बिट्टू को भी बहुत मजा आया होगा क्यों बिट्टू हाँ काकी आज तो बहुत ही मजा आया खेलने में अब मैं अपना होंवर्क पूरा करने जा रही हूँ ठीक है बिट्टू मैं भी चला अपने चौपाल पर क्या सुखाल है क्या स्क्राइब करता है क्या स्वेट परस्टू मैं Tribe क्या स्वेट नच्वड़न एक है क्या स्वेटिट उना पर खब एक है क्या आज तो नच्वड़न बत्धाई ठखिया यह गिज़ को बैलिक झाला कि तुझ से लिगते हैं उन्हाई जूँख टो आर अगो रब GARBA जो जिए व्हुटक्ष्टों का झाला कि लिए आप लोगों ने कहानी सुनी और फिर कुछ अक्षरों के खेल भी खेल लिये मतलब आज तो बहुत खुश सीख लिया नहीं चली आप आगे भढ़ते हैं और नई चीज़े सीखते हैं आगे हम क्या करेंगे आगे हम पढ़ेंगे गनित डढ़ने वाली बात नहीं है गनित बहुत आसान होती है अगर खेल खेल में हसी मजाग में सीखे तो तो चलिए सीखते हैं गनित खेल खेल में हसी मजाग में थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ हेलो विध्या, हेलो विजय और हेलो मेरे प्यारे दोस्तों आज विध्या और विजय हमें दिखाने जा रहे हैं कि दस्वे भाग में कैसे गिने या दहाईयों को कैसे गिनते हैं तयार? चलिए शुरू करते हैं विध्या, क्या आप हमें दिखा सकते हैं कि 10 वे भाग में गिंती करने के लिए क्या इस्तिमाल कर रहे हो आप ओओ, यह एक छोटी सी ट्रेन की तरह लग रही है तो आज हम खिलोना का उपयोग करके 10 वे भाग में गिंती करने जा रहे हैं और जानेंगे कि कैसे गिनते हैं विध्या, क्या आप दस नीली ट्रेनों का एक समू बना सकते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँट, छे, साथ, आठ, नो, दस तो यह दस नीली ट्रेनों का एक समू है अब विध्या, क्या आप दस पीली गाड़ियों का एक और समू बना सकते हैं? तो अब हमारे पास दस नीली और दस पीली ट्रेनों का एक समू है चलो हम गिनकर दिखते हैं कि हमारे पास अब कितनी ट्रेने हुई पहले से हमारे पास हैं यह दस ट्रेन और अब तो देखिए यदि हम केवल नीली गाड़ियों का समूह लेते हैं तो हमारे पास ये 10 होती है और यदि हम पीली और नीली रंकी दोनों रंकी गाड़ियों का समूह लेते हैं तो 20 तो विद्या क्या अब आप 10 हरी गाड़ियों का एक समूह लेंगे बहुत अच्छे तो पहले हमारे पास 20 ट्रेने थी और 10 और मिल गई है तो अब कितनी हुई? चलो बताओ चलो गिनते हैं हमारे पास अब 30 ट्रेने हैं इसलिए यदि हम केवल नीले गाड़ियों के समूह को लेते हैं तो हमारे पास 10 होती हैं और यदि हम पीले और नीले रंकी गाड़ियों के समूह को लेते हैं तो हमारे पास 20 हैं और यदि सभी तीनों गाड़ियों के समूह को लेते हैं तो अब हमारे पास 30 ट्रेने हैं तो विजय क्या अब आप टेबल पर 10 लाल गाड़ियों के एक समूह बनाओगी? बहुत अच्छे तो अब हमारे पास 10, 20 और ये 30 और ये रही 40 ट्रेने हैं इसी तरह से विजय क्या आप अब 10 काली गाड़ियों के एक और समूह ले सकते हैं? वेरी गुड तो अब हमारे पास कुल कितनी ट्रेने हैं? देखे, 10, 20, 30, 40 और पूरी 50 ट्रेने हैं क्या अब हम प्रेनों के और अधिक समूह बना सकते हैं? चलो बना कर देखते हैं यहां हमारे पास गाड़ियों के 5 और नए समूह हैं तो सभी समूह में कितनी कितनी ट्रेने हैं? देखो हां सभी समूह में 10-10 ट्रेने हैं तो ट्रेनों के समूह की गिंती शुरू करें चलो शुरू करते हैं 10, 20, 30, 40, 50 और फिर यह 60, 70, 80, 90 और यह पूरे 100 तो इसका मतलब है कि हमारे पास 100 रेने हैं क्या आपने देखा कि इस बार गिंती करते समय हमने क्या किया? वही तरीका अपनाया जैसे पहले आमतोर पर लोग करते हैं जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे ऐसा किया क्या? नहीं, हमने उस तरीके से नहीं गिना हमने दस्वे भाग में गिना हम हर बार पिछली संख्या में दस जोडते हैं तो क्या विद्या और विजय आपके साथ एक बार फिर से दस्वे भाग में गिंती करने की कोशिश करें? चलो करते हैं दस, बीस, तीस, चालेस, चास, साथ, सतर, असी, नबे, सो वरी गूड तैंक यू विजय और विद्या आप लोगोंने दस्वे भाग में गिंती करने में हमारी बहुत मदद की है तो इसी तरह दस्वे भाग में गिंती करते रहिएगा और सीखते रहिएगा ठीक है? हम फिर मिलेंगे अलविदा दोस्तों इस खेल का नाम है डिंग डां डिंग इसमें कुछ तितलियां है, कुछ पक्षी है, कुछ शेर है, कुछ बंदर है और बड़े सारे हैं बताईएगा कि हमारे पास कितने पक्षी जानवर है? ओ, यह तो पक्षी नहीं लग रहे है यह क्या है? यह हेलिकॉप्टर है यह इनसान की बनाई हुई मशीन है जो हवा में उड़ती है चलिए, यह देखते हैं कि कितने हेलिकॉप्टर है आस्मान में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ चलिए, आठ हेलिकॉप्टर मुझे बताईए, नीचे दिये गए अंकों में आठ किदर लिखा है? यह वाला ना, क्लिक कर देते हैं शाबाश अरे वाल, यह तो समंदर का सीन लग रहा है इस समंदर में स्टार फिश है यह मचली, यह तरह की मचली होती है और यह मचली समंदर में रहती है तारे जैसी दिख रही है ना इसलिए इसको स्टार फिश कहते हैं स्टार यानी तारा और फिश यानी मचली चली, बताइए कित्ती स्टारफिश है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यहाँ पे साथ स्टारफिश है आप बताइए नीचे दिये गए अंकों में साथ किधर आ रहा है ये वाला आपने बहुत अच्छा जवाब दिया आस्मान में अब अंधीरा हो गया और तारे टिम्टिमा रही है बताइए कित्ते तारे है एक, दो, तीन, चार चार तारे है चार पे क्लिक कर देते है अरे फिर से तारे आ गए दोस्तों आपने कभी आस्मान में तारे गिनने की कोशिश की है कितने तारे देखते हैं आज पक्का शाम को आस्मान में तारे गिनने की कोशिश करिएगा और मुझे बताईएगा कि आपने को कितने तारे मिले फिलहाल के लिए इस चित्र में कितने तारे दिये हुएं ये देखते हैं इस चित्र में एक, दो, तीन, चार, पांच अब पक्षी गिनिये, पहले आप गिनिये, फिर मैं गिनती है, गिन लिया, देखते हैं कितने पक्षी है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, दस पक्षी, बदाए ये दस नमबर किधर लिखा है, सही पैचाना, दस नमबर सबसे पहले लिखा है, इस बगीचे में तितलिया है, बताए कितनी तितलिया है, ये तो आपको तुरांट आजाना चाहिए, हाँ, इस बगीचे में दो तितलिया है, एक, दो, दो तितलिया, चलिए दो नमबर पे क्लिक कर दे, आज लगता है आस्मान में बादल है एक ही तारा दिख रहा है बागी तारे दिखी नहीं दें चाहिए एक तारे पर क्लिक कर दें फिर से तारे मगर अब पिछली बार से जाधा हैं कितने तारे हैं ये एक दो तीन तारे टिम्टिम आते हुए कितने अच्छे लगता है ना एक तो तीन चार पांच छे छे तारे अब आगई मचलियां पड़ी रंगीन मचलियां हैं इसमें से कौनसी मचली आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे तो ये लाल वाली अच्छी लग रही है पर हमें गिननी तो सभी पड़ेंगी ऐसा नहीं कि सिर्फ लाल गिनी सारी गिनी और मुझे बताईए कि कितने मचलियां हैं गिन लिया चलिए अब साथ में गिनते हैं दुबारा गिनियेगा मेरे साथ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ ठीक है हमने साथ में मिलकर गिना है कि यहाँ पे नौ मचलियां हैं अब हमें नीचे नौ नमबर पे क्लिक करना होगा बताईए नौ नमबर किधर लिख यह है छे यह साथ यह है तीन यह है दस यह है यह आठ यह नौ चलिए नौ पे क्लिक कर दे अरे आज का खेल तो यह ही तत्म हो गया बड़ा मज़ा आया मुझे गिनने में आपने घर की और चीजे गिनी अभी तक नहीं गिनी चलिए फिर गिनिये सबसे पहले आप गिनिये कि आपके घर में किती खिड़की है और फिर आप गिनियेगा कि आपके घर में किती चम्मच हैं और किती कटोरी ठीक है गिनकर ही इसका जवाब अपने माता मिता को जरूर बताईएगा हलो दोस्तों कैसे हैं आप आईए आज हम एक बार फिर इस चार्ट के माध्यम से जोड करके देखते हैं इस बार हम सबसे बाइक कॉलम और सबसे उपरी पंती में तीन का जोड करते हैं तो शुरू करते हैं, सबसे पहले, एक जोड तीन, बराबर चार, दो जोड तीन, बराबर पाच, और ये देखे, तीन, जोड तीन, बराबर छै, चार, जोड तीन, बराबर साथ, पाच, जोड तीन, कहां मिल रहा है? जी हां, पाच, जोड तीन, बराबर आट, छै, जोड तीन, बराबर नो, साथ, जोड तीन, बराबर दस, आट, जोड तीन, बराबर ग्यारह, नो, जोड तीन, ये कहां? बारह और दस जोड तीन बराबर तेरह वरी गुड ऐसे ही आप भी चार्ट के माध्यम से जरूर पढ़िएगा आज हम दिन के चार भागों के बारे में सीखेंगे मौर्निंग, आफ्टिनून, इवनिंग और नाइट क्या आप दिन के इन चार पार्ट के बारे में सीखने को तयार हो गूर्ड मौर्निंग मौर्निंग से आपके दिन की शुरुवात होती है आप दिन में कितने बज़े उठते हैं और आपके घर में सबसे पहले कौन उठता है आप, आपकी मम्मी या आपके पापा जब मैं छोटा था तो मैं साथ बज़े उठता था और आप कितने बज़े उठते हैं और उठने के बाद हम लोग क्या क्या चीज़े करते हैं सबसे पहला काम हम लोग ब्रश करते हैं ब्रश करने से हमारे दातों में cavities नहीं होती हमारे दात और हमारे मसूडे strong रहते हैं हमें रोज ब्रश करना चाहिए ब्रश करने के बाद हम लोग नहाते हैं नहाने से हमें fresh फील होता है अब दिन के लिए तयार हो जाते हैं प्रश कर लिया नहा लिये उसके बाद हम लोग प्रेक्फस्ट करते हैं प्रेक्फस्ट दिन का सबसे important meal होता है मेरा फेवरेट प्रेक्फस्ट जब में छोटा था तो eggs और toast था आपका क्या है प्रेक्फस्ट करने के बाद हम लोग स्कूल के लिए तयार होते हैं स्कूल के लिए निकल जाते हैं दिन के बाद आती है afternoon क्या कोई बता सकता है दिन की किस पार्ट को हम लोग afternoon कहते हैं जब sun अपने प्राइट टेस्ट पर होता है यानि की लगभग 12 बचे धूप सबसे तेज होती है उस समय को हम लोग afternoon कहते हैं कभी-कभी धूप इतनी तेज होती है कि हमें धूप का चश्मा लगाना पड़ता है यानि की sun glasses लगाने पड़ते हैं अब afternoon में हम लोग क्या-क्या चीज़े करते हैं हम लोग अपने दोस्तों से मिलते हैं और खुब सारी मस्ती करते हैं खुब सारी नई चीज़े सीखते हैं हम लोग कुछ-कुछ नई चीज़े बनाते भी हैं जैसे painting करते हैं, sketching करते हैं और हम लोग खाना खाते हैं यानि की दोपहर का खाना यानि की lunch करते हैं मुझे lunch में भिंडी की सबजी और दाल बहुत पसंद है आप लोगों का फिवरिट लंच क्या है दिल धनले के बाद आती है शाम यानि की good evening क्या आप बता सकते हैं शाम कब होती है जब सूरज धल जाता है छे बजे के आसपस और सब लोगों के घर आने का time हो जाता है उस समय को शाम कहते हैं मेरे हिसाब से शाम दिन का सबसे मज़दार time होता है क्यों क्या-क्या करते हैं हम लोग शाम को शाम को हम लोग दोस्तों के साथ खेलते हैं वैसे आप लोग क्या-क्या खेलते हैं शाम को खो-खो, पकड़ा-पकड़ी, फुटबॉल, क्रिकेट, हाइडन सीक दोस्तों के साथ खेलने के बाद हम लोग अपने घर जाते हैं और सबसे पहला काम घर जाकर हम लोग अपने दिन का homework खतम करते हैं स्कूल में जो भी homework मिला होता है वो रोज उसी दिन खतम कर देना चाहिए homework करने के बाद आता है फेवरेट टाइम अफ दे डे कुछ लोगों का जैसे की मेरा टीवी टाइम आप टीवी पर क्या क्या देखते हैं काटून, मुवी, स्पोर्ट्स और अपने भाई बहन के साथ देखते हैं, अपनी मम्मी के साथ देखते हैं मुझे बहुत मजा आता था टीवी देखने में शाम के बाद आता है night good night यानि की आपकी रात अच्छी बीते night मतलब sleeping का time मैं जब छोटा था तो 9 बजे सोता था आप कितने बजे सोने जाते हैं और सोने से पहले आप लोग क्या क्या चीज़े करते हैं हम लोग एक दूसरे को अपने दिन के बारे में बताते हैं आप बताते हैं कि आपने दोस्तों के साथ क्या खेला आज क्या खाया homework में क्या मिला था उसमें से कितना complete हो गया अपने parents के दिन के बारे में पुछते हैं उनका काम कैसा रहा और और क्या करते हैं हम लोग रात को हम लोग डिनर करते हैं यानि की रात का खाना खाते हैं और कुछ बचा क्या हम लोग अपना बैग यानि की बस्ता आरेंज करते हैं कल के स्कूल के लिए इसके बाद एक important चीज़, सोने से पहले हम अपने दाद ब्रश करते हैं जी हाँ, सोने से पहले ब्रश करना बहुत important है यह बहुत अच्छी आदत है और हमें कभी नहीं भूलनी चाहिए तो दोस्तों, आज हमने दिन के चार भागों के बारे में सीखा Morning, Afternoon, Evening and Night आप भी लिस्ट पनाईए कि दिन के किस भाग में आप क्या करते हैं क्या आपकी लिस्ट आपके दोस्तों से अलग है? दोस्तों, आज की राइम का नाम है Clap Your Hands इस वीडियो का उत्पादन किया है प्रथम InfoTech Foundation ने चल दो फिर बिना वक्त कवाए देखते हैं और सुनते हैं इस मज़िदार राइम को में ऊब 55 का है चल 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 खंवो में इस वीडियोंτε। झाल प बन खन उन उन औरों जन आप मसे घुझाइ जुब थाई जो मैं त घर इंग सब आजिए आप आप है लुब आप अजब आप आप लुब आप सावाद आप deliber जुब आप कि जुब आप आप लुब आप लुब आप आपर आप लुब आप क्लाप जाप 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 ज Clap your hands, clap your hands, listen to the music and clap your hands Right, तो मज़ेदार थी इसमें बहुत सारे actions को करके दिखाया गया है मुझे action को अंग्रेजी में क्या कहते हैं या समझ में आ गया है मैं इस राइम को अपने घर वालों को गा कर सुनाऊंगी तो आयाना मज़ा गनित सीख कर भी मैं आशा करती हूँ कि आज हमने जो भी सीखा है आप लोग घर पर दोहराएंगे और अपने घर पर सीखेंगे तो अभी तो वक्त समाप्थ हुआ हमें जाना पड़ेगा पर कल हम फिर मिलेंगे इसी वक्त यहीं पे आना मत भूलिएगा तब तक के लिए बाए-बाए घर रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए बिहार सरकार है सदा अग्रसर और तयार कक्षा एक से कक्षा बारा तक के सभी पाठिय पुस्तक पूरक सामगरी अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विक्सित पोर्टल पर है उपलग्द अध्यन सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा Android मुबाइल पर Google Play Store से e-lots डाउनलोड करें शुक्षकों, अभी भावकों, एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें आशा करती हूँ बच्चों, आज आपको बहुत मज़ा आया होगा और आपने इलमों से बहुत कुछ सीखा भी होगा तो मिलते हैं अगले एपिसोड में